रवि एंड रोहित दोनों ने साथ में इंजीनियरिंग कंप्लीट की। रवि की पैकेज लगी थी छह लाख की और रोहित की लगी थी 8.5 लाख की। रवि ने फिर दो साल बाद रोहित को टेक्स्ट किया कि भाई क्या चल रहा है लाइफ में और कितना कमा रहा है आजकल। रोहित ने बोला, अभी मेरी पैकेज है 15 लाख की, लेकिन भाई इसी महीने मैं जॉब क्विट कर रहा हूँ। रवि जिसकी खुद की ग्यारह लाख रुपए की पैकेज थी उस वक्त, उसने रोहित को बोला कि भाई तू ये क्या कर रहा है, जॉब पे फोकस कर, कुछ ही महीनों में शायद और इंक्रीमेंट होगा और तू बीस या इवन 25 लाख रुपए कमाएगा। रोहित ने बोला, भाई बात पैसे की नहीं है, बात है फ्रीडम की। रवि एक तरफ सुबह जल्दी उठता, बिना ब्रेकफास्ट किए जैसे तैसे ट्रैफिक में घंटों रहकर ऑफिस पहुंचता और ऑफिस से आते ही खाना बनाता, फिर कपड़े धोता, घर की सफाई करता और टायर्ड होकर जब वो बेड पे लेटता तो फिर और दो तीन घंटे सोशल मीडिया पे रील्स देखकर वेस्ट करता। और जब वो घड़ी की ओर देखता तब खुद को कहता, आज फिर से पांच घंटे की नींद मिलेगी। और ऐसा वो हफ्ते के छह दिन करेगा साठ से पैंसठ साल की उम्र तक। रोहित ने अपना जॉब क्विट करके एक बिजनेस शुरू किया है जिसमें वो पूरा दिन लगा रहता है, यानी पूरी दुनिया ही सैक्रिफाइस कर दी है उसने, और वो अपना पूरा जान लगा रहा है नए क्लाइंट्स जोड़ने में, अपनी सर्विस एंड प्रोडक्ट को बेटर बनाने में, टीम बिल्डिंग पर फोकस कर रहा है और कुछ ही सालों में उसका बिजनेस प्रॉफिटेबल होने लगता है। और वो सिर्फ ऑफिस में चार से पांच घंटे के लिए जाता है, ओनली इंपॉर्टेंट काम करता है, क्योंकि बाकी सारे काम उसके एम्प्लॉय करते हैं या उसने किसी को डेलीगेट कर दिया है जो उससे भी बेहतर उस काम को कर सकता है। रोहित ने एक ऐसा सिस्टम बिल्ड किया है जिससे वो कहीं पर भी रहे, सिर्फ लैपटॉप एंड इंटरनेट पे उसका बिजनेस चलता रहेगा। तो अब ये बताइए कि आपको कौन सी लाइफ चूज करनी है, अगर आपको रोहित की लाइफ जीना है या फिर आपको रवि की लाइफ जीना है। क्या कभी आपने सोचा है कि फिल्मों की तरह ही आपकी लाइफ भी स्क्रिप्टेड है? पहले पढ़ाई अच्छे से करो, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी में लग जाओ, अपना बचपन सेक्रीफाइस कर दो, फिर जॉब की सिक्योरिटी के लिए बारह घंटे काम करो और अब बस एक हार्ट अटैक का वेट कर रहे हो ब्रेक लेने के लिए। लेकिन अगर हार्ट अटैक आ भी गया तो आप उसे बोलोगे भाई तो कल आना, मुझे आज प्रेजेंटेशन बनानी है, कल एक इंपॉर्टेंट मीटिंग है। Unscripted by M J DeMarco book में ये बताया गया है कि इस स्क्रिप्ट को चेंज कैसे करें, लाइफ को ऐसी डायरेक्शन में कैसे मोड़े जहां पर आप अपने लिए काम कर रहे हो, पैसे भी आ रहे हैं और लाइफ को एंजॉय भी कर रहे हो, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपके पास फ्रीडम है। ये है वो फ्रेमवर्क जो आपकी जिंदगी बदल सकता है और इसे हम आज डिटेल में समझेंगे। इस फ्रेमवर्क को ऑथर ने नाम दिया है दी unscripted एंटरप्रेन्योरियल फ्रेमवर्क, जिसे शॉर्ट में हम टूनेफ कह सकते हैं। ऑथर कहते हैं कि हम सब एक मॉडर्न डे गुलामी कर रहे हैं, यानी we all are modern day slaves. लेकिन इसका सोल्यूशन यही है, unscripted लाइफ। स्क्रिप्टेड लाइफ में कोई और आपके लाइफ के डिसीजंस को कंट्रोल करता है, unscripted लाइफ में आप खुद करते हैं। स्क्रिप्टेड मैन को ऑथर ने कहा है मॉडल सिटीजन यानी mediocre obedient dependent entertained and lifeless और सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि स्क्रिप्टेड मैन सीडर्स होते हैं। ये खुद जो एवरेज लाइफ जी रहे होते हैं, वो इस लाइफ को प्रमोट भी करते हैं और बाकी लोगों को भी फॉलो करने के लिए कहते हैं। इमेजिन करिए कि आपको पॉइंट ए से पॉइंट बी तक पहुँचना है, जहाँ पहुँचने के लिए तीन रास्ते हैं। लेकिन पॉइंट ए है आपका करंट सिचुएशन और पॉइंट बी है जहाँ पर आप बहुत अमीर हो और आपके पास फ्रीडम भी है। तो आप कैसे पहुंचोगे पॉइंट बी तक? पहला ऑप्शन है पैदल चलना, दूसरा है साइकिल पे चलना, तीसरा है स्पोर्ट्स कार ड्राइव करके वहाँ पहुँचना। मोस्टली लोग ये बोले हैं कि स्पोर्ट्स कार सबसे फास्टेस्ट तरीका है वहाँ पहुँचने का, लेकिन हम क्या ऐसा खुद के लाइफ में करते हैं? पहले दो ऑप्शन को जो चूज़ करते हैं, वो लोग कभी भी unscripted लाइफ नहीं जी पाएँगे। नंबर वन, जो पैदल चलते हैं, उन्हें ऑथर कहते हैं साइड वॉकर्स। ये वो लोग हैं जो पैदल चल रहे हैं बिना कोई डायरेक्शन के पॉइंट बी के लिए। इनको ऑथर कहते हैं कि ये सिर्फ़ इंस्टेंट हैप्पीनेस के लिए जीते हैं। टीवी शो में क्या चल रहा है, कौन सा क्रिकेट प्लेयर अभी फॉर्म में नहीं है, इंटरनेट पे फाइट करना, छोटी छोटी चीजों पर अपना दिमाग लगाना, ये कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं साइड वॉकर्स की। इनका पॉइंट ऑफ़ व्यू सिर्फ़ दूसरों पर फोकस रहता है, ना कि अपने आप पे। इनके आइडियाज़, बिलीव्स सब किसी एक फ़ेमस व्यक्ति का कॉपी है, इसीलिए इनको लाइफ में किसी की कॉपी बनना है, ना कि अपना एक खुद का स्टैंड लेकर एक यूनिक लाइफ क्रिएट करना है। नंबर टू, जो साइकिल चलाकर पॉइंट बी तक पहुँचते हैं उन्हें स्लो लेनर कहते हैं। इनको ऑथर कहते हैं एंट्स यानी चींटियाँ, क्योंकि इनका मेथड बहुत ओल्ड फैशन है और आज के जमाने में सक्सेस अचीव करने के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है, पर ये साइड वॉकर से बेटर होते हैं। स्लो लेनर का दो मोटो होता है, सेविंग्स एंड सैक्रिफाइस, यानी इनके पास कोई जॉब होती है जिसका कुछ हिस्सा ये इन्वेस्ट करते हैं और अपने लाइफ में बहुत कम खर्चे करते हैं। तो बेसिकली इनके लाइफ में कोई एडवेंचर ही नहीं है और जिस कारण ये खुश भी नहीं होते हैं। और इनका जो पॉइंट बी तक पहुँचने का जो टाइम है ये बहुत ज्यादा होता है, मोस्टली ये साठ साल के बाद ही अमीर बनते हैं। तीसरा है जो स्पोर्ट्स कार ड्राइव करता है उसे फास्ट लेनर कहते हैं। ये बहुत ज्यादा रिस्क लेने वालों में से है, इसीलिए इनको रिवॉर्ड भी ज्यादा मिलता है। फास्ट लेन में कुछ ही स्पोर्ट्स कार चलती हैं, यानी बहुत कम लोग इस पाथ को चूज करते हैं, इसीलिए इस लेन में बहुत कम गाड़ियाँ होती है। इस लेन में आप एक बिजनेस को ओन करते हैं, आप वेकेशन पे जाते हैं, अपने और अपने परिवार के लिए सबसे बेस्ट लाइफ प्रोवाइड करते हैं, जिससे उनको कोई स्ट्रेस नहीं हो लाइफ में और किसी भी चीज की कमी कभी महसूस ना हो। फास्ट लेन में ड्राइव करने के लिए आपको दी unscripted एंटरप्रेन्योरियल फ्रेमवर्क को फॉलो करना होगा, जिसमें छह स्टेप्स हैं, लेकिन इस फ्रेमवर्क को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला पार्ट है माइक्रो प्रोसेसेस। इसमें आप अपनी थिंकिंग पैटर्न को चेंज करते हैं पैसों के बारे में, यानी पहले आपकी सोच ये थी कि अगर मुझे डिग्री मिल गई तो मुझे एक अच्छी जॉब मिल सकती है, तब मैं अमीर बन जाऊँगा। लेकिन अब आपका बिलीव ये होगा कि अगर मैं मार्केट में ज्यादा वैल्यूएबल बन गया तो पैसे तो वैसे भी आएँगे ही आएँगे। दूसरा पार्ट है मैक्रो प्रोसेसेस, जिसमें आप एक चीज को बार बार करते हैं उससे फीडबैक लेते हैं और फिर से करते हैं। और क्योंकि आप बार बार कर रहे हैं तो हर एक एक्शन के बाद आपको इंप्रूवमेंट मिलती है, जिससे आप उस काम में और बेहतर होते जाते हैं। तो इन्हीं दो प्रोसेसेस को जोड़ के ये फ्रेमवर्क बना है और हमें हेल्प करेगा एक ड्रीम लाइफ अचीव करने में। पहला स्टेप है टी एफ़ ई जिसका फुल फॉर्म है द फक दिस इवेंट ये एक ऐसा टाइम होता है जहाँ पे सब कुछ का लिमिट क्रॉस हो चुका है, यानी आपकी मेंटल हेल्थ बहुत खराब हो चुकी है, आपके पास टाइम की कमी है, आप वर्कआउट नहीं कर पा रहे हैं, आपका कोई दोस्त या गर्लफ्रेंड नहीं है क्योंकि आपने उनके लिए टाइम ही नहीं निकाला है और आपकी सैलरी भी कुछ खास नहीं है। तब आप कहते हैं, भाड़ में जाइए स्क्रिप्ट, अब मैं अपनी लाइफ को अपने हिसाब से ग्रो करूँगा और अपने लिए काम करूँगा। ऑथर कहते हैं कि इस इवेंट के बाद आपकी लाइफ इजी नहीं होगी, बल्कि आपका लाइफ और हेल हो जाएगा, क्योंकि आपकी जो फिक्स्ड इनकम आ रही थी वो बंद हो जाएगा डे वन से ही। यानी 99.99% लोग इस इवेंट को इग्नोर करते हैं क्योंकि उनको डर रहता है फ्यूचर का कि अगर मैंने जॉब क्विट कर दिया तो मेरा क्या होगा, इसीलिए वो इस डिसीज़न को नहीं लेते हैं। तो बेसिकली जिस दिन आपको ये रियलाइज़ होगा कि आप कुछ बड़ा करने के लिए इस दुनिया में आए हैं, वही है आपका टी एफ़ ई मोमेंट। सही तरीके से कैसे सोचते हैं, इस पर एक बहुत ही अच्छी बुक है the art of thinking clearly. इस पे 99 चैप्टर्स है और हर चैप्टर में एक कॉमन थिंकिंग एरर बताया गया है और उसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं। इस बुक की समरी आप KukuFM ऐप पर सुन सकते हैं, जहां पर आपको एक घंटे की डिटेल समरी मिल जाएगी इसी बुक की। KukuFM इंडिया की लीडिंग ऑडियो शो प्लेटफॉर्म है, जहां पर दस हजार घंटे से ज्यादा की ऑडियो शो लाइब्रेरी अवेलेबल है। और BookPillow व्यूअर्स के लिए एक बहुत ही बढ़िया ऑफर ये है कि आपको इनके एनुअल मेंबरशिप पर 50% ऑफ मिलेगा अगर आप कोड यूज करेंगे B P fifty. Personal finance के ऊपर कई सारी बुक्स की भी समरी आपको मिल जाएगी। इनमें से मेरी कुछ फेवरेट बुक summaries हैं money master the game, Dhandho investor, the total money makeover and the little book of common sense investing. Audio learning का फायदा यह है कि दूसरे एक्टिविटी के साथ भी आप इसे कर सकते हैं। जैसे मैं मोस्टली वर्कआउट करते वक्त KukuFM ऐप को यूज करता हूं अपनी नॉलेज इंप्रूव करने के लिए। डिस्क्रिप्शन एंड पिन्ड कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगा KukuFM का, तो जरूर चेकआउट करिए एंड ऑडियो लर्निंग से अपनी लाइफ को बेहतर बनाइए। दूसरा स्टेप है थ्री बी एस यानी beliefs, biases and bullshits. Author कहते हैं कि बिलीव्स ड्राइव आवर एक्शन, यानी आप क्या सोच रखते हैं वैसे ही आप काम भी करते हैं। अगर आपकी बिलीव आपके बारे में अच्छी नहीं है तो ये कैंसर की तरह है। चार बिलीव हैं जो आपको अभी चेंज करनी पड़ेगी। Belief number one, the shortcut scam. Ordinary doesn't compel extraordinary. ये बिलीव रखने वाले लोग कभी अमीर नहीं बन पाएंगे। इनको लगता है कि कुछ भी अचीव करने के लिए कोई शॉर्टकट अवेलेबल है। जैसे एग्जाम्पल, मैं बहुत अमीर बन जाऊंगा दो सालों में, ये क्या हुआ? ये एक इवेंट है। लेकिन मैं पूरा दिन सोशल मीडिया यूज करता रहता हूं, ये क्या है? प्रोसेस। तो आपको क्या लगता है कि इस प्रोसेस से क्या वो इवेंट अचीव कर पाएंगे आप? हम सभी को इवेंट फोकस नहीं होना है, बल्कि प्रोसेस फोकस्ड होना है। ऑथर कहते हैं कि गरीब एंड मिडिल क्लास लोग हमेशा 99 परसेंट अपना फोकस इवेंट पे रखते हैं और सिर्फ़ एक परसेंट फोकस प्रोसेस पे देते हैं। लेकिन अगर आपको सच में अमीर बनना है तो आपको उल्टा सोचना पड़ेगा, आपको 99 परसेंट प्रोसेस पे ध्यान देना पड़ेगा और एक परसेंट सिर्फ़ आपको इवेंट पे ध्यान देना है। दूसरा बिलीव है the special scam I am not good at that. ये बिलीव आजकल बहुत लोगों में कॉमन है और वो ये मानते हैं कि उनका जो करंट स्किल्स एंड एबिलिटीज है वो अच्छी नहीं है, जिस कारण इनको लगता है कि हार्डवर्क करके फ़ायदा ही क्या है जब मुझे पता है कि मैं एक एवरेज या बिलो एवरेज व्यक्ति हूँ। ये एक फिक्स्ड माइंडसेट का एग्ज़ाम्पल है। अगर आप 99% फोकस्ड हैं फिक्स्ड माइंडसेट पर तो आपको ग्रोथ एक परसेंट मिलेगी। जैसे अगर आपको कोडिंग सीखनी है और आपका बैकग्राउंड नॉन टेक रहा है, मान लेते हैं कि आपने हिस्ट्री की पढ़ाई की है, तो आपको अगर अपना करियर ट्रांजिशन करना है टेक में तो आप बहुत पहले से ही अपने आप को सेल्फ डाउट करने लगते हैं। आप खुद को बोलते हैं कि मैंने कभी कोडिंग नहीं की है और ना ही मैं कंप्यूटर में उतना अच्छा हूँ, जिससे आप पढ़ाई शुरू ही नहीं करते हैं। ये एक एग्ज़ाम्पल है फिक्स्ड माइंडसेट का, यानी आपने एक फिक्स्ड बिलीफ अपने मन में इंस्टॉल कर दिया है। वही ग्रोथ माइंडसेट वाले व्यक्ति ये बोलेंगे, दुनिया में कई सारे लोग ऐसे हैं जो कभी स्कूल नहीं गए हैं या फिर कॉलेज नहीं गए हैं, फिर भी वो कोडिंग में एक्सपर्ट बन गए हैं और वो आज एक अच्छी पोजीशन में है, तो मैं क्यों नहीं कर सकता हूँ? ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो जाएगा अगर मैं अभी से पढ़ना शुरू करूँगा? मुझे डिफ़िकल्ट लगेगा, मैं मर तो नहीं जाऊँगा ना पढ़ के। तो दुनिया में कोई भी चीज इम्पॉसिबल नहीं है, ये आपको समझना पड़ेगा। ये एक एग्ज़ाम्पल है ग्रोथ माइंडसेट का। आप खुद मुझे कमेंट करके बताइए कि आपका ग्रोथ माइंडसेट है या फिक्स्ड माइंडसेट है। तीसरा बिलीव है the consumption scam, how much time did that cost. ये बिलीव आपको आज ही चेंज करना पड़ेगा। आपको ज्यादा प्रोड्यूस करना है ना कि कंज्यूम। जब हम छोटे थे तो हमें सब कुछ फ्री में मिलता था बिना कोई काम किए। वही अगर हम जंगल में रहते तो आपको बिना कोई एफर्ट के कुछ भी नहीं मिलता। स्लो लेनर अपना कंजम्पशन कम कर देते हैं, वही फास्ट लेनर्स अपना प्रोडक्शन बढ़ा देते हैं। ऑथर कहते हैं कि if you want to live well you need to produce well. अगर आप सोशल मीडिया पे अपना टाइम दे रहे हैं रील्स देखने में, तो आप सोशल मीडिया को कंज्यूम कर रहे हैं, लेकिन एक फास्ट लेनर वाला व्यक्ति इन्हीं सोशल मीडिया पे कंटेंट प्रोड्यूस करेगा। तो जब आप टीवी देखते हैं और जब ये एड्स आती हैं तो स्लो लेनर इन एड्स को स्किप कर देते हैं, लेकिन एक फास्ट लेनर व्यक्ति उस एड को कैसे डिजाइन किया गया है और उससे सीखने की कोशिश करता है, क्योंकि एड इंडस्ट्री बहुत क्रिएटिव इंडस्ट्री है जिसमें कम टाइम में आपको लोगों का अटेंशन जीतना है। तो फास्ट लेनर हर एक चीज से सीखने की कोशिश करता है और उसे अपने लाइफ के साथ रिलेट करता है। अमेज़न एंड फ्लिपकार्ट का सेल के लिए हम सब पूरे साल वेट करते हैं चीजें खरीदने के लिए, वही फास्ट लेनर व्यक्ति इनका वेट करते हैं चीजें बेचने के लिए। और ये माइंडसेट मैंने खुद अपने जिंदगी में अप्लाई किया है।
मैंने अपने अंदर बहुत चेंज महसूस किया है। जैसे मैं पहले यूट्यूब वीडियोस कंज्यूम करता था तो उससे मुझे डेफिनेटली बहुत कुछ सीखने को मिल रहा था, लेकिन जब से मैंने खुद का कंटेंट बनाना शुरू किया है स्पेशली मैं आप सभी के लिए बुक्स पढ़ता हूँ, उसे समराइज करता हूँ, एक animated वीडियो के फॉर्म में आपके लिए अपलोड करता हूँ तो इससे मैं ज्यादा सीख पा रहा हूँ और मुझे कंटेंट प्रोडक्शन का बिजनेस साइड भी सीखने को मिल रहा है प्रैक्टिकली, जो कि सिर्फ वीडियोस देखकर आप नहीं सीख सकते। तो आप सभी को कंज्यूमर से प्रोड्यूसर बनने पर फोकस करना है अगर आपको अमीर बनना है तो। बिलीव नंबर फोर है the money scam. I can get rich by wanting to get rich. ये बहुत बड़ा स्कैम है जो हम खुद से ही करते हैं, क्योंकि आप चाहते हैं कि आप अमीर बनेंगे तो इसका ये मतलब नहीं है कि आप अमीर बन जाएंगे। पैसे का कॉन्सेप्ट आप समझिए, पैसा एक वैल्यू है जो यूनिवर्सल होता है। सौ रुपए के नोट से आप सौ रुपए तक की वैल्यू की चीजें को खरीद सकते हैं, लेकिन कभी-कभी चीजों की वैल्यू एक्चुअल में क्या है और लोग क्या देने के लिए रेडी हैं, इसमें बहुत फर्क होता है। जैसे ये एक दा विंची की पेंटिंग है, सैल्वाटोर मुंडी। सऊदी अरेबिया ने इसे 450 मिलियन डॉलर्स में खरीदा है, यानी अप्रोक्सीमेटली 3700 करोड़ में, क्योंकि लोग इस पेंटिंग को खास मानते हैं। लेकिन यही पेंटिंग अगर कोई यूपी में बनाया होता रवि कुमार ने, तो मुझे नहीं लगता कोई 3700 करोड़ उस पेंटिंग के लिए देता। उल्टा लोग उसे क्रिटिसाइज करते कि का भूत प्रेत बना दिए हो। तो खेल यहाँ पर परसीव्ड वैल्यू का है कि लोग किसी भी चीज को कितना देने के लिए रेडी है। तो हम सभी को ज्यादा पैसे कमाने पर नहीं बल्कि ज्यादा वैल्यू क्रिएट पर फोकस करना चाहिए, जिससे पैसे तो अपने आप आएंगे ही। तो जितने पैसे आपको चाहिए उससे कई गुना ज्यादा आपको वैल्यू देना होगा अपने प्रोडक्ट या सर्विस से। आपको ज्यादा कमाना है अपने नौकरी में तो आपको ज्यादा वैल्यूएबल बनना पड़ेगा। थ्री बी एस में दूसरा बी है बायसेस। बायसेस का मतलब होता है कि किसी भी व्यक्ति, चीज या सोच को फेवर करना। जैसे आपकी मम्मी हमेशा आपको ही सपोर्ट करेगी, चाहे आपने पड़ोसी के बेटे की जम की कुटाई की हो एक छोटे से पेंसिल के लिए। उसी तरह कुछ सोच और विचार होते हैं जिसे आप फेवर करते हैं या आपका झुकाव रहता है उसके प्रति। ऑथर कहते हैं कि सक्सेस पाने के लिए जो सबसे बड़ा दुश्मन है वो है आपका ब्रेन। दो बायसेस हैं जो आपको आज ही चेंज करना पड़ेगा। Number one, change adversity, refusing change is refusing success. हमारे ब्रेन को बदलाव पसंद नहीं है क्योंकि उसके लिए एफर्ट या फिर मेहनत लगती है। लेकिन अगर आपको अमीर बनना है तो आपको एफर्ट लगाना होगा, खुद को चेंज करना होगा, सिचुएशन के हिसाब से खुद को अडेप्ट भी करना होगा। नंबर टू बायस है righteousness, why you should rather be right than rich. बहुत सारे लोगों का एक सेट ऑफ वैल्यूज होता है जिस कारण वो खुद को चेंज नहीं करते। उनका ये मानना है कि मैं गरीब रह सकता हूं लेकिन मैं ये काम कभी नहीं करूंगा। ये भी एक बायस है। जैसे मैं ऑनलाइन कंटेंट प्रोड्यूस नहीं करूंगा क्योंकि ऑनलाइन कंटेंट प्रोड्यूस करने में मुझे शर्म आती है। इसका रिजल्ट ये है कि आप खुद को चेंज नहीं कर रहे हैं, जिससे आप एक्शन नहीं लेते हैं और जिस कारण आप अमीर भी नहीं बनते हैं। अपने वैल्यूज या आप सही हैं, ये आपको अमीर बनने से रोकता है हर रोज। थ्री बी एस में तीसरा बी है bullshits and number one bullshit है क्लीशेज। ये ऐसे सेंटेंसेस है जो आप खुद को बोलते हो या दोस्तों में शेयर करते हैं, जिससे आपको अपने करंट सिचुएशन में कंफर्टेबल महसूस हो सके। जैसे आप देखोगे कि सिंगल लोग हमेशा कपल्स को ट्रोल करते हैं ऑनलाइन। ऑथर कहते हैं कि पुअर एंड मिडिल क्लास लोग हमेशा अमीर लोगों से नफरत करते हैं और अपने सिचुएशन में अच्छा फील करने के लिए खुद को ये बोलते हैं। वो अमीर इसीलिए है क्योंकि वो कोई इलीगल काम कर रहा होगा। अमीर लोग ज़्यादा डिप्रेस्ड होते हैं। इससे बेहतर तो हम लोग हैं, एटलीस्ट हम चैन की नींद तो सो पाते हैं। अमीर लोगों ने गरीब का हक मार के अमीर बने हैं। हम लोग कभी ऐसा नहीं करेंगे क्योंकि हम एक ईमानदार व्यक्ति हैं। अगर आपके दोस्त या फैमिली में इस तरीके की बातें होती हैं, इससे आपकी भी ये बिलीव हो जाती है और ये सबसे बड़ी बुलशिट है। तो ये था step number two, three B S यानी बिलीव्स, बायसेस एंड बुलशिट्स। ये स्टेप ने मुझे पर्सनली हेल्प किया है मेरे माइंडसेट को बेहतर करने में, स्पेशली ये समझने में कि कई बार हमें लगता है कि हम सही हैं, लेकिन अक्सर वो हमारे एक्सक्यूजेस होते हैं जो हमें काम करने से रोकते हैं। तीसरा स्टेप है इस फ्रेमवर्क में एमपी यानी मीनिंग एंड पर्पस। इस स्टेप को ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही सरल नियम है, extraordinary result demands extraordinary commitment. अगर आपको कुछ बहुत ही बड़ा अचीव करना है तो उसके लिए आपको उस लेवल का कमिटमेंट एंड डेडिकेशन चाहिए। जब सब आराम कर रहे होते हैं तब एक एथलीट प्रैक्टिस पे जाता है। तो ये कमिटमेंट कहाँ से आता है? क्योंकि उसका पर्पस क्लियर है, मुझे इंडिया के लिए खेलना है। मीनिंग एंड पर्पस यानी आपके लाइफ का मकसद क्या है। किसी के लिए अपने फैमिली के लिए कुछ करना है, किसी को बहुत ज्यादा पैसे कमाने हैं, किसी को जानवरों के लिए काम करना है, ये आपका मीनिंग है लाइफ का। जैसे अगर आप टॉप कॉलेज के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो आपका पढ़ने का पर्पस क्लियर है। उसी तरह ऑथर कहते हैं कि आपको लाइफ का मीनिंग एंड पर्पस पता होना चाहिए, वरना आप हार्डवर्क नहीं करेंगे या कुछ दिन आप मन मार के काम कर लेंगे, लेकिन फिर आपको कोई और चीज अट्रैक्टिव लगने लगेगी, आपको लगेगा क्यों ना मैं वो भी ट्राई कर लेता हूँ। कभी आप सोचेंगे मुझे टास्क ए करना है, फिर आप कहेंगे यार टास्क बी भी बहुत बढ़िया है, और कुछ महीने बाद आप बोलोगे अरे सबसे बढ़िया तो टास्क सी है। इसीलिए चैप्टर 29 में बैड लाइफ एडवाइस, इस चैप्टर में ऑथर ने इतने अच्छे से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मॉडर्न प्रॉब्लम को सॉल्व किया है। इस चैप्टर में ऑथर कहते हैं कि अगर आप अपने पैशन को फॉलो करते हो तो ज्यादातर बार ये वर्स्ट एडवाइस है आपके लिए, क्योंकि अक्सर आप लोगों से सुनते होगे कि डू व्हाट यू लव, यानी वो करो जो तुम्हें पसंद है करना। डू व्हाट यू लव में कई सारे प्रॉब्लम्स है। नंबर वन, इसमें इकोनॉमिक्स एंड कस्टमर के डिमांड पे फोकस नहीं किया जा रहा है, यानी आपको वो प्रोडक्ट नहीं बनाना है जो आपको पसंद है कंज्यूम करना, बल्कि आपको वो प्रोडक्ट बनाना है जिसकी कस्टमर की रिक्वायरमेंट है। दूसरा प्रॉब्लम ये है कि कुछ ही लोग सक्सेसफुल होते हैं जो अपना पैशन फॉलो करते हैं। एक टीवी रियलिटी शो का विनर सिर्फ एक ही होता है, लेकिन लाखों लोगों की स्ट्रगल नहीं दिखाई जाती है जो कि सक्सेस अचीव नहीं कर पाए। तीसरा कि लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ता है कि आपका प्रोडक्ट आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है। अगर आपका प्रोडक्ट वैल्यू डिलीवर नहीं करता है तो उसे कोई नहीं खरीदेगा। अगर आपको सिर्फ बॉइल्ड वेजिटेबल खाना पसंद है और अगर आप इसका रेस्टोरेंट खोलते हो बहुत इन्वेस्टमेंट करके, और क्या पता आपका रेस्टोरेंट बिल्कुल ना चले। चौथा है जस्टिफिकेशन इफेक्ट, यानी जो आपको पसंद है अभी करना, उसे अगर आप बार बार करोगे तो उसी काम से आपको नफरत हो जाएगी। इसे कहते हैं ओवर जस्टिफिकेशन इफेक्ट। आपको कार ड्राइव करना पसंद है, लेकिन अगर आप एक हफ्ते के लिए कैब ड्राइवर बन जाएंगे तो आपको कार चलाने से नफरत हो जाएगी। इसका सोल्यूशन ऑथर ने यह दिया है कि you should love the value you create. आप जो लोगों के लिए वैल्यू प्रोवाइड कर रहे हो उसे पसंद करिए। अगर आपको लाइफ का मीनिंग एंड पर्पस समझ नहीं आ रहा है तो एकमात्र जरिया ये है कि आपको डिफरेंट चीजें ट्राई करनी पड़ेगी लाइफ में। ऑथर कहते हैं कि find a problem in your life and fix it. अगर आपके लाइफ में प्रॉब्लम नहीं है तो दूसरों के लाइफ के प्रॉब्लम देखिए और उसे सॉल्व करिए और उसी सोल्यूशन को बेचिए। आप किसी को वैल्यू डिलीवर करना दुनिया का सबसे बेस्ट एडिक्शन है, जिसे ऑथर कहते हैं एंटरप्रेन्योरियल हीरोइन। जब आप कस्टमर का प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं और उसकी लाइफ बेहतर होती है तो ये एक ड्रग की तरह काम करता है एक एंटरप्रेन्योर के लिए। तो स्टेप नंबर थ्री में हमने सीखा कि आपका मीनिंग एंड पर्पस क्लियर होना चाहिए, क्योंकि पहले दो स्टेप यानी T F E moment and step number two three B S, ये आपको हेल्प करेगा मोटिवेशन में, लेकिन एक्चुअल हार्डवर्क के लिए आपको मीनिंग एंड पर्पस बिल्कुल क्लियर होना चाहिए और मोस्ट ऑफ द केसेस में वो ये होना चाहिए कि आपको बेस्ट क्वालिटी वैल्यू प्रोवाइड करना है। अब आते हैं इस वीडियो के सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट पे, जो है step number four F E, Fastlane Entrepreneurship, growing a fast lane business with the sense framework. इस स्टेप में हम ये सीखेंगे कि कैसे आप अपना खुद का बिजनेस शुरू करें और उसे प्रॉफिटेबल कैसे बनाएं। मेन मोटिवेशन आपका ये होना चाहिए कि आप अगर सो भी रहे हो या फिर आप दूसरे कंट्री में भी घूम रहे हो तभी भी आपका बिजनेस चलता रहना चाहिए और ग्रो होता रहे उसी स्पीड में जब आपने शुरू किया था। इस तरीके के बिजनेस को ऑथर ने नाम दिया है प्रोडक्टोक्रेसी। ऑथर ने डिफाइन किया है, a productocracy pulls money to the value creator, businesses who grow organically through peer recommendations and repeat customers compelled by a distinguished product services not readily offered elsewhere. यानी एक ऐसा बिजनेस जहां से आप पैसे कमाओ ज्यादा वैल्यू क्रिएट करके और उस बिजनेस को ग्रो करोगे आप ऑर्गेनिकली, यानी बिना कोई एड के और लोगों के रिकमेंडेशन से एंड रिपीट कस्टमर से, क्योंकि आपके बिजनेस का स्पेशल बात यह है कि आपका प्रोडक्ट या सर्विसेज सबसे बेस्ट है। ऑथर कहते हैं कि एडवर्टाइजिंग इज फॉर लूजर्स। उनका मानना है कि जो बिजनेस बहुत अच्छा वैल्यू प्रोवाइड करता है उसे एडवर्टाइजमेंट की जरूरत नहीं है। जैसे कभी भी आपने रोल्स रॉयस, लैम्बोर्गिनी की एडवर्टाइजमेंट नहीं देखी होगी। ये एक एग्जाम्पल है प्रोडक्टोक्रेसी का। ऑथर कहते हैं कि एक कंपनी तभी बहुत ज्यादा एड्स में खर्च करती है जब उनको पता है कि उनका प्रोडक्ट उतना अच्छा नहीं है, इसीलिए वो पुश स्ट्रैटेजी से अपने प्रोडक्ट को बेचती है। जैसे आपने नोटिस किया होगा कि मैकडॉनल्ड्स, कोका कोला जैसे कंपनीज बहुत इन्वेस्ट करती है एड्स में, क्योंकि इनका प्रोडक्ट बहुत अनहेल्दी है, इसीलिए बार-बार एड्स बनाकर प्रोडक्ट की डिमांड क्रिएट की जाती है, जिन्हें एथलीट एंड फिल्म स्टार को करोड़ों रुपए देकर उन्हें हायर किया जाता है और प्रमोशन पे ध्यान दिया जाता है। लेकिन रियलिटी ये है कि वो एथलीट्स या वो फिल्म स्टार्स खुद इस प्रोडक्ट को यूज नहीं करते हैं। प्राइम एग्जाम्पल है पान मसाला कंपनीज का। सिर्फ आपने प्रोडक्ट बना लिया ये काफी नहीं है। आपका बिजनेस की सक्सेस पांच चीजों पर डिपेंड करता है, जिसे ऑथर ने नाम दिया है सेंट्स फ्रेमवर्क। सेंट्स यानी control, entry, need, time and scale. C यानी कंट्रोल। आपका बिजनेस चाहे किसी भी फील्ड में हो, लेकिन उसका कंट्रोल आपके अंडर होना चाहिए। प्रोडक्ट बनाने से, उसकी मार्केटिंग करने से, उसका डिस्ट्रीब्यूशन से सब कुछ आपके कंट्रोल में होना चाहिए। इससे ये होगा कि कोई थर्ड पार्टी आपके बिजनेस को खराब ना कर सके। अगर आप अमेजॉन एंड फ्लिपकार्ट पे प्रोडक्ट बेच रहे हैं तो अगर अमेजॉन कंपनी बंद हो जाती है तो आपका बिजनेस भी बंद हो जाएगा। अगर आपने फेमस रेस्टोरेंट्स की फ्रेंचाइजी ले रखी है और उस कंपनी ने ज्यादा डिस्काउंट देना शुरू कर दिया है तो आपके प्रॉफिट मार्जिन पर फिर डायरेक्ट इफेक्ट आएगा। जैसे अगर मैं अपनी एग्जाम्पल लूं, अगर यूट्यूब बंद हो जाएगा तो BookPillow भी बंद हो जाएगा, क्योंकि सारे यूट्यूब चैनल्स यूट्यूब कंपनी के कंट्रोल में आते हैं। तो जो भी आप बिजनेस शुरू करें उसका कंट्रोल आपके अंडर होना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सेंस फ्रेमवर्क में दूसरा स्टेप है ई यानी एंट्री बैरियर। इस रूल के अनुसार आपका बिजनेस जिस भी कैटेगरी में है उसमें एंट्री बैरियर हाई होनी चाहिए, जिससे आप ज्यादा प्रॉफिट कमा सको एंड कंपटीशन भी कम हो। जितना कम एंट्री बैरियर होगा एक बिजनेस में उतना ही ज्यादा कंपटीशन होगा और उतना ही मुश्किल होगा प्रॉफिट कमाना। जैसे पूरे दुनिया में बस कुछ ही कंपनीज है जो कंप्यूटर चिप्स बनाते हैं, क्योंकि ये एक टफ बिजनेस है। इसका ये मतलब है कि वो अरबों रुपए कमा रहे हैं क्योंकि बिजनेस काफी टफ है। कंट्रोल एंड एंट्री दोनों एक साथ ही काम करता है। अगर एंट्री बैरियर बहुत कम है तो कंट्रोल आपके ऊपर नहीं रहेगा, वही अगर एंट्री बैरियर ज्यादा है तो बिजनेस का कंप्लीट कंट्रोल आपके अंडर होगा और आप ज्यादा प्रॉफिट कमाएंगे। एंटरप्रेन्योरशिप तीन चीजों से बना है। Number one, solving problem. Number two, creating convenience. Number three, becoming valuable. सबसे पहले आपका बिजनेस एक प्रॉब्लम्स को सॉल्व करता हो जिससे कस्टमर की लाइफ थोड़ी बेहतर होती हो और इन रिटर्न आपकी कंपनी का वैल्यू भी बढ़ता है। जितना बड़ा प्रॉब्लम आप सॉल्व करेंगे उतना ज्यादा वैल्यूएबल बनेगी आपकी कंपनी। तो आप ये सोच रहे होंगे कि ऑथर हमें कुछ ज्यादा ही बड़ा बिजनेस शुरू करने के लिए मोटिवेट कर रहे हैं। अगर आपको दूसरा बिजनेस भी शुरू करना है जिसमें एंट्री बैरियर बहुत कम है और कंपटीशन बहुत ज्यादा है तो उस वक्त आपको एक्सेलेंस एग्जीक्यूशन रूल को फॉलो करना है, जिसका ये मतलब है कि उस फील्ड में आपको सबसे बेस्ट बनना पड़ेगा। अगर आपको एक मिठाई की दुकान खोलनी है तो आपको उस एरिया का सबसे बेस्ट मिठाई बनानी पड़ेगी। अपने दुकान की इंटीरियर्स पर काम करना पड़ेगा, बिल्कुल हाइजीनिक होना पड़ेगा। अपने एम्प्लॉयज को आपको ट्रेन करना होगा बेस्ट सर्विस देने के लिए। कस्टमर के एंट्रेंस से कस्टमर की एग्जिट तक उनको लगना चाहिए कि यहाँ का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था और यहाँ का प्रोडक्ट भी बहुत अच्छा है, जिससे वो आपके प्रोडक्ट को या आपकी मिठाई को दूसरों को रिकमेंड कर सके। और क्योंकि आपका दुकान काफी हाइजीनिक है, ये भी एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है इंडिया में, क्योंकि लोकली आज भी बहुत सारे मिठाई की दुकान अनहाइजीनिक है। सेंस फ्रेमवर्क में तीसरा रूल है एन यानी नीड का। आपने ये डिसाइड कर लिया कि आपको एक बिजनेस शुरू करना है जिसमें कंट्रोल आपके पास हो और एंट्री बैरियर भी ज्यादा हो। अब आपको ये समझना होगा कि मार्केट में नीड क्या है, आइडियाज कहाँ से लाए। देखिए, जब हम बात करते हैं आइडियाज की तो आपको नया आईफोन या फिर नया कार लॉन्च नहीं करना है। आप ये देखिए कि जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट है उसमें आप क्या माइनर इंप्रूवमेंट कर सकते हैं। पीटर थील ने इसे कहा है लास्ट मूवर एडवांटेज। जैसे अगर आपने देखा है कि एक एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट है, जैसे बाइक की सीट कवर। अब वैसे तो बहुत सारी कंपनीज हैं जो ये बनाती है, तो एग्जिस्टिंग बाइक सीट कवर को कैसे बेहतर बना सकते हैं। इंडिया एक बहुत गर्म देश है, तो क्यों ना बाइक के सीट कवर को थोड़ा हीट रेजिस्टेंट बनाया जाए, जिससे अगर लोग अपनी बाइक या स्कूटी को धूप में पार्क करते हैं तो उनका सीट बहुत ज्यादा गर्म ना हो। या जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग कंपनी है इसे सेल कर रही है, उससे आप कैसे बेटर सेल कर सकते हैं। नीड ढूँढने के लिए आपको मार्केट में उतरना होगा। कई बार हम गलती ये करते हैं कि हम ऑनलाइन सर्च करते हैं कस्टमर की नीड की, जो बहुत बार रियल प्रॉब्लम से बहुत अलग होता है। सेंस फ्रेमवर्क में चौथा रूल है टी यानी टाइम का। चैप्टर 36 में ऑथर ने इस रूल को बहुत ही अच्छे से बताया है। The commandment of time, earn more than money, earn time. इस रूल में एक लिंक बनाने की कोशिश की गई है टाइम एंड इनकम में। दो कंपोनेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, number one physicality, number two detachment. अगर आपने एक बुक लिखी है और वो अमेज़न पे बिक रही है तो आपका बिजनेस में आपकी फिजिकलिटी की जरूरत नहीं है, क्योंकि हर रोज वो ऑटोमेटिकली ही बिक रही है, आपको फिजिकली बुक बेचने की जरूरत नहीं पड़ रही है। लेकिन अगर आपने एक केक शॉप ओपन किया है जहां पे आप खुद मैनेज कर रहे हो, तो आपकी फिजिकलिटी की जरूरत बहुत ज्यादा है वहां पे, और आपको ये भी मेक श्योर करना है कि केक बिके। तो आपको ये ध्यान देना है कि क्या आपका बिजनेस कुछ ही सालों में आपकी फिजिकल प्रेजेंस होना जरूरी है या नहीं। दूसरा कंपोनेंट है डिटैचमेंट का, यानी कुछ सालों में क्या ऐसा टाइम आ सकता है आपके बिजनेस में जब आपकी फिजिकल प्रेजेंस की कोई जरूरत ना हो और ऊपर से आपका टाइम बिल्कुल मिनिमम लगे उस बिजनेस को ग्रो करने में। बेसिकली आप डिटैच हो जाते हो उस बिजनेस से और आप कुछ नया शुरू करते हो या फिर आप अपने लिए टाइम निकालते हो। आपको लेगेसी वैल्यू सिस्टम पर फोकस करना होगा according to author. Legacy value system का मतलब है कुछ साल तक बिजनेस में फोकस करना, हार्डवर्क करना, उसके बाद बिजनेस को ऑटो पायलट मोड पर काम करवाना और अपने लिए पैसिव इनकम जनरेट करना। सेंस फ्रेमवर्क में एस का मतलब है स्केल। स्केल यानी आपका प्रोडक्ट एंड सर्विसेज आप सेम लेवल की वैल्यू के साथ कितने लोगों को प्रोवाइड कर सकते हैं। स्केल के चार कंपोनेंट है। आपकी कंपनी को लेगेसी वैल्यू सिस्टम पर फोकस होना पड़ेगा, जो हमने पहले चार सेंट से सीखा। दूसरा है रेप्लिकेशन का, यानी आप जो भी बनाते हैं उसे कैसे आप ज्यादा बना पाओ। अगर आप ब्रेड बनाते हैं तो उसे कैसे 10 लाख लोगों को बेच सकें। तीसरा है मास और मैग्नीट्यूड। आपको एक प्रोडक्ट 10 लाख लोगों को बेचना है या फिर 10 लाख का प्रोडक्ट आपको 100 लोगों को बेचना है। इस पर भी आपको ध्यान देना है कि आपको क्या चूज करना है। चौथा है प्रॉफिटेबल इंपैक्ट, आपको जल्द से जल्द प्रॉफिटेबल होना है। तो ये था सेंस फ्रेमवर्क, जिसमें हमने ये सीखा कि अगर आपको अपने बिजनेस को बहुत बड़ा करना है तो कंट्रोल आपके पास होना चाहिए, एंट्री बैरियर भी ज्यादा होनी चाहिए, जिससे मुश्किल हो कंपटीशन के लिए आपको बीट करना, आपकी प्रोडक्ट एंड सर्विसेज की नीड हो मार्केट में, और कुछ साल बाद आपका टाइम इन्वॉल्वमेंट कम हो सके, और आखिरी ये बिजनेस स्केलेबल हो, चाहे वो मास में हो यानी लाखों कस्टमर को प्रोवाइड करना सर्विस, या फिर मैग्नीट्यूड में या कुछ ही कस्टमर को अपना हाई क्वालिटी प्रोडक्ट बेचना। इसका एग्जाम्पल है रियल स्टेट। आपने दो करोड़ का घर बीस लोगों को बेचा एक साल में। अब आते हैं step number five, kinetic execution. Kinetic execution में तीन चीजें करनी है आपको, एक्ट, एसेस एंड एडजस्ट। इसमें आपको रियल एक्शन लेना शुरू करना पड़ेगा। काइनेटिक एग्जीक्यूशन का मतलब है कि आपके आइडिया को अब आप एक रियल प्रोडक्ट या सर्विस में कन्वर्ट करोगे। हैरी पॉटर बुक्स की सीरीज की शुरुआत एक वर्ड से हुई थी। एप्पल कंपनी की शुरुआत गराज में हुई थी। काइनेटिक एग्जीक्यूशन में आपको दो चीजें करनी है। Number one, the market mind. Number two, the three A's. The market mind basically आपको ये बताता है कि आपको अभी क्या करना है एंड आपको कहाँ जाना है। सिंपल शब्दों में आपकी प्रोडक्ट के बारे में मार्केट की सोच क्या है। इसीलिए ऑथर कहते हैं कि अपना दिमाग आपको बहुत ज्यादा बिजनेस प्लानिंग पर फोकस नहीं करना है, बल्कि एग्जीक्यूशन पर फोकस करना है। तो अब आते हैं द थ्री एज यानी एक्ट, एसेस एंड एडजस्ट। इसे हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं। अगर आपको एक यूट्यूब चैनल शुरू करना है तो सबसे जरूरी चीज क्या है? लोगो डिजाइन करना, टीम बिल्ड करना, कैमरास एंड इक्विपमेंट्स खरीदना। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। द थ्री एज के मुताबिक पहला एक्शन होगा एक्ट का, यानी आपको सबसे पहले 30-40 वीडियोस प्रोड्यूस करनी पड़ेगी, उसे अपलोड करना पड़ेगा। दूसरा है एसएस का। अब आपको इन 30-40 वीडियोस को एनालाइज करना है कि लोग किस तरीके के वीडियोस को ज्यादा पसंद कर रहे हैं। और तीसरा स्टेप है एडजस्ट का। अब आप उसी तरीके के वीडियोस बनाते हो जिसे लोगों की जरूरत है, जो लोग देखना पसंद करते हैं। और इसके बाद फिर आप इक्विपमेंट्स पे फोकस करते हैं, लोगों को हायर करने पर फोकस करते हैं। तो बेसिकली सबसे पहले आपको एक्ट करना है, फिर उस एक्ट से एसेस करना है कि आपने क्या सही या क्या गलत किया है, और तीसरा है आपको एडजस्ट करना है खुद को। तो कोई भी बिजनेस शुरू करने का बेस्ट टाइम नहीं होता है। तो सबसे पहले आपको एक्शन लेना ही होगा बिना फेकिंग के। फेक एंटरप्रेन्योर्स ऑथर ने उनको कहा है जो बिजनेस शुरू करने से पहले ही ओवर स्पेंड कर देते हैं ऐसी चीजों पर जिसकी जरूरत नहीं है, जैसे बिजनेस कार्ड बनाना, लोगों को बोलना कि I am an entrepreneur. तो ये सारी चीजें नहीं करनी है, आपको एक रियलिटी पर फोकस करना है, तभी आप अमीर बन सकते हैं। अब आते हैं आखिरी स्टेप पे जो है द फोर डिसिप्लिन्स। ऑथर ने कहा है कि पैसे कमाना बहुत मुश्किल है, लेकिन पैसों को अपने पास रखना लंबे समय तक उससे भी ज्यादा मुश्किल है। लोगों के पास जब पैसे आने शुरू होते हैं तो उनका एक्सपेंसेस भी बहुत जल्दी बढ़ जाता है। ये चार डिसिप्लिन्स आपको हेल्प करेगा अपने पैसों को रिस्पेक्ट करने के लिए और unscripted प्रोसेस का जो मेन गोल है फ्रीडम, वो भी अचीव करने के लिए। चार डिसिप्लिन्स हैं। Number one, comparative immunity. Number two, proposed savings. Number three, measured elevation. Number four, consequential thought. तो चलिए सबसे पहले कंपेरेटिव इम्यूनिटी के बारे में बात करते हैं। इस डिसिप्लिन के अनुसार आपको किसी को भी कंपेयर नहीं करना है अपने आप से, क्योंकि इससे आपकी लाइफ डिप्रेसिंग बन जाती है और एक बार आपको कंपैरिजन की आदत लग गई देन आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है हर दिन हार्डवर्क करना और स्पेशली जिंदगी में खुश रहना। इसीलिए आपके पास जो भी है और फ्यूचर में आप जो भी आपके पास होंगे उसके लिए ग्रेटफुल रहिए। कोई और अगर अपनी लाइफ में अच्छा कर रहा है, इसका ये मतलब नहीं है कि आप अच्छा नहीं कर रहे हैं। इसीलिए कंपैरेटिव इम्यूनिटी पाना बहुत जरूरी है।
नंबर टू प्रपोज्ड सेविंग्स इस डिसिप्लिन में आपको सेविंग्स की आदत डालनी पड़ेगी, क्योंकि सेविंग्स करने का दो मोटिव है। Number one life time passive income number two early retirement passive income बनाने के लिए आपको अपना एक्टिव इनकम को बढ़ाना पड़ेगा और उसमें से फिर पैसे सेव करके इन्वेस्ट करना होगा, जिससे एक टाइम बाद आपके इन्वेस्टमेंट से आप रेगुलर इनकम कमा सको। अगर आपने पाँच करोड़ का पोर्टफोलियो बना लिया और आप उससे साल में दस परसेंट भी कमा रहे हैं तो वो साल का पचास लाख रुपए हो जाता है। और इतने रुपए इंडिया के लिए काफ़ी है एक अच्छी लाइफस्टाइल जीने के लिए। नंबर टू है अर्ली रिटायरमेंट। जब आप फाइनेंशियल फ्रीडम अचीव कर लेंगे तो आपके पास ये चॉइस होगी कि आपको काम करना है या नहीं, और आप अपने सारे ड्रीम्स को फॉलो कर पाएँगे, जैसे ट्रैवलिंग, फैमिली के साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड करना, म्यूज़िक सीखना एंड लोगों की हेल्प करना। तीसरा डिसिप्लिन है मेजर्ड एलिवेशन। इस डिसिप्लिन में ऑथर ने बताया है कि अपने आप को रिवॉर्ड भी दीजिए जो भी आप पैसे कमा रहे हैं। अगर आप अपने आप को रिवॉर्ड देते रहेंगे तो आपका मोटिवेशन कांस्टेंट रहेगा। आप बहुत दिन से एक कार लेने के लिए सोच रहे हैं और आप उस स्पेसिफिक कार को अगर अफोर्ड कर सकते हैं तो उसे खरीदने में कोई बुराई नहीं है। और बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अपनी लाइफ में एंजॉय भी करिए। चौथा डिसिप्लिन है consequential thought, protecting your life. ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी डिसिप्लिन है हर एक व्यक्ति के लिए। आपने अभी तक सीख ही लिया है कि एक इवेंट जैसे सक्सेसफुल बनना बिजनेस में वो आपके प्रोसेस पर डिपेंड करता है, लेकिन कई बार कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपकी लाइफ को कम्प्लीटली चेंज कर देगा। किसी से मारपीट करना या कोई एक्सीडेंट हो जाना या कुछ भी इलीगल करना, ये सारे इवेंट्स आपके एंड आपके परिवार के लाइफ को खराब कर सकता है। इसीलिए अपने लाइफ को प्रोटेक्ट करने के लिए आपको कॉन्सिक्वेंशियल थॉट रखना होगा, यानी आपको ये समझना होगा कि आप जो भी काम कर रहे हैं उसका रिजल्ट क्या हो सकता है। आपके पास हमेशा एक चॉइस होती है। अगर आपके फ्रेंड्स आपको नशा करने के लिए इंसिस्ट कर रहे हैं तो आपके पास ये चॉइस है कि आप इसे ना करो। तो ये था चार डिसिप्लिन आपको अपनी लाइफ में लानी पड़ेगी और साथ ही साथ यहीं पे एंड होता है इस बुक का डिटेल समरी। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा एक्सप्लेनेशन जरूर पसंद आया होगा और आपने जरूर कुछ नया सीखा भी होगा आज इस बुक से, जिसका नाम है unscripted by M J DeMarco. इस वीडियो की क्विक समरी करें तो सोसाइटी में जो एक हमारे लिए स्क्रिप्ट लिखी हुई है उसे हमें चेंज करना है, जिसके लिए ऑथर ने एक फ्रेमवर्क शेयर किया है इस बुक में, जिसे वो कहते हैं the unscripted entrepreneurial framework. Step one में हमने सीखा दी टी एफ ई मोमेंट, जहां पे आप ये डिसाइड करते हो कि आपको अपनी लाइफ की स्क्रिप्ट खुद लिखनी है। स्टेप टू में हमने सीखा थ्री बी एस यानी बिलीव्स, बायसेस एंड बुलशिट, जिसमें हम सभी ने माइंडसेट को चेंज करने के बारे में सीखा है और स्पेशली हमें प्रोसेस फोकस्ड होना चाहिए, ना कि इवेंट फोकस्ड। स्टेप थ्री में हमने सीखा है मीनिंग एंड पर्पस। लाइफ में आप क्या चाहते हो वो आइडेंटिफाई करना बहुत जरूरी है। क्या वो फाइनेंशियल सक्सेस है या मेंटल पीस है या मिक्स ऑफ दोनों है, ये क्लियर करना आपको बहुत जरूरी है। स्टेप नंबर फोर में हमने सीखा है एफ ई यानी Fastlane Entrepreneurship, और उसमें हमने सीखा सेंस फ्रेमवर्क जो हमें हेल्प करेगा अपने बिजनेस को ग्रो करने में और अमीर बनने में। स्टेप फाइव में हमने सीखा काइनेटिक एग्जीक्यूशन, जिसमें हम रियल काम करेंगे और उसे बेटर करने के लिए थ्री ए एस फॉर्मूला है, यानी act, adjust and assess. Step six में हमने सीखा फोर डिसिप्लिन ये डिसिप्लिन आपको unscripted प्रोसेस में लंबे समय तक रहने में हेल्प करेगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि आप मेरी बाकी वीडियोस भी ज़रूर देखिए। आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा कम टाइम में। और KukuFM ऐप को भी ज़रूर डाउनलोड करिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से। तो मैं मिलूँगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए कीप रीडिंग कीप ग्रोइंग।